हेलो फ्रेंट्स वेसल रूट हाउजन ट्वेंटी और टुमाल इंडरस्टी के लिए जादा अच्छा नहीं रहा फिर भी इस साल वाइड रेंज में नई कारों को लॉंच किया गया है इस वीडियो में 2020 में लॉंच होने वाली कारों को कवर किया गया है जिसमें उनकी इस वीडियो ना मिस्कर सकें अपकमिंग सबसे पहली कार है स्कौडा कैरोग स्कौडा रिसेंटली लॉकडाउन खुलने के बाद अपनी कार को इंडियन मार्केट में लॉंच करेगी कंपनी ने इस कार को 2020 के आटो एक्सपो में डिस्पले किया था कंपनी इस कार की बुकि टॉर्क और देगा आपको 150 BHP की पावर इसमें आपको आपको आटोमेटिक स्पीड गियर 7 ट्रांस्मिशन दिया जाएगा इंडिया में लॉंच होने के बाद इसकी प्राइज रेंज स्टार्ट हो सकती है 20 लैक से लॉंच होने के बाद ये कार कॉंपिटिशन देगी किया इंडिया में 2020 आटो एक्सपो में इस कार को काफी हाई प्रोफाइल लुक में प्रेजेंट किया गया था जिसमें इसके फ्रंट लुक में न्यू ग्रिल फिट की गई है और साथी LED लाइट को भी अपडेट किया गया है ये कंपनी का पहला फेसलिप्ट मॉडल है जिसमें फुल LED मेट्रिक्स का यूज किया गया है विज्वल अपडेट के साथ इसमें न्यू बीए सिक्स टू लीटर बीएकसाई टर्बो इंजन दिया गया है जो प्रेडियूस करता है 90 बीएच्पी की पावर और जन्रेट करता है 320 नैनोमीटर का टॉर्क ये कार 7 स्पीड गेर इस कार की फीचर्स की बात करें तो इसमें मिलता है आपको फुल डिजिटल इंस्टुमेंटल क्लस्टर, हैंट फ्री पारकिंग, थ्री जोन क्लाइमेट कंट्रोल, पावर टेल गेट, इलेक्ट्रोनिक एजस्टेबल ड्राइविंग सीट और सन्रूफ जैसे एडिशनल फी कंपनी इस कार की टेस्टिंग बहुत लंबे टाइम से कर रही है, 2020 थार में आपको दो वरियंट मिल सकते हैं, जिसमें एक सॉफ्ट टॉप और दूसरा हाट टॉप होगा, रिसेंटली थार को इंडियन रोड्स पर स्पोर्ट किया गया था, इसमें ब्लैक अलॉई विल्स दिये गए हैं, इस कार की फीचर्स की बात करें तो, इसमें मिलता है आपको और्टोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, एयर कंडिशनर, विद हीटर, म्यूजिक सिस्टम, विंड शील्ड और बहुत सारे एडिशनल फीचर्स, सेफटी फीचर्स में मिलते हैं आपको डूवल ए प्राइस 10 लेक रुपीज हो सकती है, अब कमिंग फोर्थ कार है मारुति सुजुकी की स्क्रॉस पेट्रोल, स्क्रॉस को कंपनी की ऑफिचल साइट पर भी रिजिस्टर्ट कर दिया गया है, जिसको लॉकडाउन ओवर होने के बाद एकदम से लांच कर दिया जाएगा, सियाज, विटारा ब्रेजा में भी यूज किया है, और इस इंजन के साथ आपको 5-speed manual और 4-speed automatic gearbox का ओप्शन दिया जाता है, एस क्रॉस को किसी भी कॉस्मेटिक अपडेट के साथ नहीं लॉंच किया जाएगा, डीजल के कमपैरिजन में इसके पेट्रोल DBS 6 मॉडल के सकती है, मारुती सुजुकी S-Cross पेट्रोल वेरियंट अपने लॉंच होने के बाद competition देगी हुनडाई क्रेटा पेट्रोल वेरियंट को, अपकमिंग नेक्स कार है हॉन्डा जैस फेसलिफ, हॉन्डा ने अपनी recently premium जैस को officially showcase किया था, जो lockdown over होने के बाद लॉंच की New Jazz में cosmetic changes किये गए है, इस कार को पहले से जादा new sporty design दिया गया है, साथ ही इस कार के interior में भी changes किये गए है, जिससे ये पहले से जादा classy appearance देती है, बात करें इसके exterior look की, तो इसमें आपको LED headlight के साथ integrated DRLs और LED daylight देखने को मिल सकती है इसकार में आपको BS6 new variant petrol और 1.5 लीटर diesel engine option मिलेगा, जो manual और automatic gearbox से less होगा New Honda Jazz के competition की बात की जाए तो इसका face-off होगा मारती Suzuki की बलीनों, Hyundai, i10, Toyota, Glass और Tata की Eltrot जैसी premium कारों के साथ BS6 Honda Jazz की expected price range हो सकती है 7.5 lakh रुपीज upcoming next car है Hyundai Tucson facelift, Hyundai Motors India ने 2020 Expo में अपनी इस car को unveil किया था जिसमें कुछ cosmetics update के साथ new BS6 petrol और diesel दोनों ही engine देखने को मिले डिजाइन में 2020 Tucson facelift को horizontal chrome strip के अलावा more attractive gill दी गई है और इसके अलावा new alloy wheels और bumper देखने को मिलते हैं features की बात करें तो इस car में आपको apple carplay और android carplay दोनों ही support करने वाला 8 inches का infotainment system मिल जाता है ये car 2.2 liter engine के साथ ही continue रहेगी इसकी expected price range 17 से 20 lakh हो सकती है upcoming next car है Toyota Urban Cruiser Toyota Suzuki partnership में Toyota Motors ने 2019 में अपना first joint project Toyota Glanza को launch किया था Toyota Suzuki partnership के अंदर ये company अपना second product Maruti Suzuki Vitara Breza के रूप में launch करने जा रही है इस car में आपको 1.6 liter BS64 cylinder engine मिलेगा जो generate करेगा 105 BHP की power और देगा आपको 138 nanometer का torque features की बात करें इस car में आपको मिलेगा 8 inches infotainment system, climate control, speed alert system, dual airbags, ABS, EBD और बहुत सारे additional features इस car की expected price range होगी 8 lakh से 10 lakh रुपीज upcoming next car है Tata Gravita Tata Gravita एक 7 sitter SUV कार है, ये कार बहुत ही attractive और bold look देती है इस car को आप Tata Harrier का 7 sitter version भी कह सकते है इस car का interior दूसरी luxury car जैसा ही high tech रखा गया है इस car में मिलता है आपको 2 liter diesel engine जो generate करता है 170 BHP की power और इंडिया में आते आते इस car का आपको 1.5 liter turbo engine भी option में मिल सकता है जो generate करता है 150 BHP की power प्रोवाइड करती है 7 inches के big alloy और साथ में आपको sunroof भी दिया जाता है इस car को August 2020 में launch किया जाएगा, इसकी expected price range 50 lakh रुपीज हो सकती है upcoming next car है MG Hector Plus MG Hector इंडिया में launch के बाद से ही बहुत अच्छे amount में sale हो रही है इसलिए company ने अब इसका 7 sitter variant launch करने का decision लिया है इस variant को company ने Auto Expo 2020 में reveal किया था इस 7 sitter model में आपको almost सारे feature MG Hector 5 sitter वाले ही provide किये जाएंगे बस इसके looks में थोड़े से changes किये जाएंगे company ने कहा था इस car को 2020 के mid तक launch कर दिया जाएगा इंडिया में lockdown होने से इसकी launching date postponed हो सकती है इस car की price range की अभी तक कोई भी information नहीं मिली है still इस car की price range MD Hector के 5 sitter वाले variant से 2,000,000 रुपे जादा हो सकती है upcoming 10th car है MG Gloster MG Gloster एक luxury 7 sitter car है ये car large segment वाली car है इस car की price range अपने segment की दूसरी कारों से बहुत कम रखी गई है इस car में आपको Land Rover जैसे features दिए गए हैं जैसे sunroof, climate control, 8 inches का instrumental cluster, apple car play, android car play, support करने वाला 12 inches का infotainment system company आपको petrol और diesel दोनों ही engine option प्रोवाइड करती है जिसमें petrol variant में आपको मिलेगा 2 लीटर टर्बो चार्ज इंजन वहीं इसके diesel engine में मिलेगा आपको 2 लीटर diesel engine ये car automatic 8 speed transmission में आती है इंडिया में ये car दिवाली 2020 के आसपास launch की जाएगी इसकी expected price range होगी 25 से 32 lakhs तक तो friends आपको ये upcoming 10 cars कैसी लगी प्लीज हमें comment section में जरूर बताएं मिलते हैं next वीडियो में